Hello everyone, welcome back to my channel. So friends, आज की वीडियो मैं शेयर करूंगी गोल्डन ब्लाउज की बैक नेक डिजाइन बहुत ही सरल तरीके से step by step. So guys, video को समझने के लिए वीडियो के एंड तक जरूर देखिएगा, कहीं भी स्किप नहीं कीजिएगा। और वीडियो समझ में आ जाए तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इस तरह के वीडियो डेली पोस्ट करती रहती हूँ। ये हमने ब्लाउज की बैक पार्ट ले ली है। ब्लाउज की लेंथ है साढ़े पंद्रह इंच और चेस्ट है छत्तीस इंच। तो हमने फोर से डिवाइड किया तो नौ इंच और टू इंच हमने प्लस मार्जिन के लिए लिए हैं, तो ग्यारह इंच चेस्ट लिए हैं। और आर्म होल है सिक्स इंच यानी छः इंच है। और शोल्डर हमने साढ़े पाँच इंच लिए हैं यानी पाँच पॉइंट फाइव इंच। और गला की चौड़ाई हमने तीन इंच लिए हैं। और गला की लेंथ हम जो है ग्यारह इंच यानी अलेवन इंच लिए हैं। गला की लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। अब हम जो है इस तरीके से एक बॉक्स टाइप का बना लेंगे और इसके बाद हम जो है ये राउंड शेप में गला की गोलाई देंगे। और इसके बाद हम जो है इसे कटिंग कर लेंगे। तो पहले हम जो है अस्तर की कटिंग कर रहे हैं, मेन फैब्रिक की कटिंग हमने नहीं किए हैं। और इसके बाद हम जो है ये मेन फैब्रिक को भी जो है अस्तर के बराबर हम कटिंग कर लिए थे। तो इसके बाद हम जो है पिन से सिक्योर कर लेंगे मेन फैब्रिक के ऊपर अस्तर को रख करके। अब हम जो है गला में इस तरीके से स्टिच करते जाएंगे यानी सिलाई करते जाएंगे। तो ये हमने सिलाई कर ली है। इसके बाद जो हम बीच वाले पार्ट को कट कर देंगे। इस तरीके से कट करनी है ताकि सिलाई नहीं कटे। और इसके बाद हम जो छोटे-छोटे कट्स लगा लेंगे। इससे जो है गला पलटने में जो है अच्छे से पलट जाती है। अब हम जो है इसके ऊपर इस तरीके से जो है अस्तर के ऊपर हम सिलाई करते जाएंगे। अब हम जो है इसे अस्तर को जो है उल्टी तरफ पलट देंगे और इसके ऊपर जो है हम सीधी साइड से स्टिच कर देंगे यानी सिलाई कर देंगे। इस तरीके से हम जो है इसे राउंड शेप में घुमाते जो है घुमाते हुए हम स्टिच करेंगे। और इसके बाद हम जो है चारों साइड से अस्तर और मेन फैब्रिक को जो हम स्टिच करते जाएंगे। अच्छे से जो है हमें फोल्ड करते हुए स्टिच करनी है। तो फ्रेंड, किसी भी तरह की प्रॉब्लम आ रहे होंगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, तो उस कमेंट की सॉल्व हम जो है अगली वीडियो में कर दूंगी।
और इसके बाद हम जो ये एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे। तो ये हमने कटिंग कर लिए हैं। अब हम जो है ये शोल्डर के नीचे जो है लगभग पाँच इंच पर हम फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। इसे हम चूनन यानी प्लेट्स भी बोलते हैं। दोनों तरफ से हम जो है सीधा शोल्डर के नीचे हम पाँच इंच पे स्टिच कर देंगे और नीचे की साइड से भी हम जो है स्टिच कर दिए हैं। अब हम जो इसे बीच वाले सेंटर से अच्छे से इसे हम फोल्ड कर देंगे और ऊपर की साइड से हम जो है टू इंच पे इस तरीके से मार्क कर लेंगे डिज़ाइन बनाने के लिए। और इस साइड भी जो है हम अच्छे से बीच वाले सेंटर से फोल्ड करके थपथपा देंगे ताकि वो निशान जो है इस साइड भी लग जाएंगे। और इसके बाद हम जो है ये लेस ले लिए हैं, तो लेस से हम डिज़ाइन बनाएंगे। इस तरीके से हम जो है राउंड शेप में घुमाते हुए हम लेस का ही डिज़ाइन बनाते जाएंगे। ये लेस जो है आपने आप अपने अकॉर्डिंग जो है अपने पसंद से लेस स्टिच कर सकते हैं। इस तरीके से हम जो है सभी को मिलाते हुए हमें स्टिच करनी है। और इसके बाद हम जो है यहाँ गला के ऊपर से लेस को स्टिच करेंगे। और यहाँ पर जो है हम स्टिच करते हुए इस तरफ जो है जिस तरीके से हम मार्क किए थे उस मार्क के ऊपर हमें स्टिच करनी है। उसी तरीके से हम जो है फिर ये डबल लेस स्टिच करेंगे। इसे जो है हमें डिजाइन बना रही हूँ। जिस तरीके से हम उस साइड डिज़ाइन बनाई थी उसी तरीके से हम जो है इस साइड भी डिज़ाइन बनाएंगे।
फिर हम जो है इसके ऊपर डबल लेस स्टिच करेंगे। और इसके बाद हम जो है नीचे की साइड से भी लेस स्टिच करेंगे। आप चाहे तो नहीं भी लेस स्टिच कर सकते हैं। नीचे की साइड से भी जो है हम डबल लेस स्टिच करेंगे। और यहाँ पर हम जो स्टोन लगा दिए हैं। तो फ्रेंड्स ये वीडियो कैसा लगा आप लोगों को कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो अब हम मिलेंगे अगली वीडियो में नए डिजाइन के साथ। तो फ्रेंड्स जुड़े रहिएगा इस चैनल पर। तब तक के लिए thanks for watching so much, bye bye.